जय नमोस्तु। तत्त्वं चनन्दे आनन्दे मऊ चेयन नंद सहा। परम तत्व पद वेंद पौ नमियो सिद्ध स्वभाव। गुरु वेशे गुपति रुई गुपति ज्ञान सहकार। तारण तरण समर्थ मुनि गुरु संसार निवार। धम्म चुत्तौ जिनवर हम अर्थति अर्थ जो। भय विनाश भव जो मुनौ ममल ज्ञाने परलोय। देव को, गुरु को, धर्म को, साक्षी को बारंबार नमस्कार हो। ओंकार वेदांत शुद्धात्मतत्त्वं प्रणमामि नित्यं तत्त्वार्थसार्धम्। ज्ञानं मयं सम्यक् दर्शने त्वं सम्यक् चरणं चैतान्निरुवम्। बोलिए शह समय शुद्धात्म देव की जय हो जय हो जय हो। आचार्य प्रवर सदगुरुवर तारण तरमलाचार्य जी महाराज की जय हो जय हो जय हो। जिनेंद्र परमात्मा की अमृतमय शुद्ध जिन देशना की जय हो जय हो जय हो। आचार्य प्रवर तारण तरण स्वामी जी महाराज द्वारा विरचित श्री मालारोहण जी ग्रंथ की गाथा नंबर बारह, जिसमें आचार्य तारण तरण जिनदेव भव्य जीवों को परिमाय ग्यारह तत्वानि पेखम व्रतानि शीलम तपदान चैत्वम सम्यक्त शुद्धम ज्ञानम चरितम सादर्शनम शुद्ध मलम विमुक्तम।
आचार्य देव भव्य जीवों को ऐसे शुद्ध दर्शन में, ज्ञान में, चारित्र में, अपने स्वभाव कर्मल से विमुक्त जो स्वभाव है उसमें चरण करने की प्रेरणा दे रहा है। कैसे होगा चरण? परिमाएं ग्यारह तत्वानि पेखम, परिमाओं प्रतिमाओं को धारण करके, तत्वों की यथार्थ पहचान करके, व्रतानि शीलम तप दान चेत्वम, व्रत शील तप दान आदि में अपना चित्त लगा के। यही चर्चा चल रही है ना अपने भैया। देखो ये, ये, ये मनोरंजन की चर्चा नहीं है, भीड़ वाली चर्चा नहीं है, गुप्त ज्ञान को उत्पन्न करने वाली बात है। ये अविरल गहरी ज्ञान धारा से अपने आत्म स्वभाव को संजोने वाली बात है। ये चर्चा ऐसी चर्चा नहीं है कि आपको क्या कहते हैं कि बुद्धि का विलास करवाया जाए, ये वो चर्चा नहीं है। मनोरंजन और जनरंजन से बहुत ऊपर की बात है। यहाँ आचार्य तारण देव क्या कह रहे हैं कि परिमाएं ग्यारह तत्वानिपेखम, इन परिमाओं में, इन प्रतिमाओं में, इनमें अपने तत्व को पहचानने की, तत्व को अवलोकन करने की सामर्थ्य किनके पास है। यहाँ सामर्थ्य शक्ति को उत्पन्न करने की बात है। यहाँ हर एक, यहाँ सब दशा पर्याय है, परिणमन है, ऐसा कह के प्रमाद करने वाली चर्चा नहीं है कि भाई सब पर्याय में है, सब परिणमन में, ये बात नहीं है। यहाँ साधक की अंतर्गुप्त ज्ञान की अनंत गहराई में स्वरूप मात्र को स्वयं में पकड़ने से है। और ये ज्ञान धारा का जो ज्ञान में, ज्ञान में जो जिन भगवान की देशना है ना, ये जिनेन्द्र भगवान जो वस्तु स्वरूप कह रहा है, आचार्य तारण स्वामी जो गाथाएं कह रहा है, इन गाथाओं को सुनने से, इस प्रबल ज्ञान धारा को सुनने से ही जीव के अंतर के संस्कार टूटेंगे। मनोरंजन से नहीं, मनोरंजन से नहीं टूटेंगे, जनरंजन से नहीं टूट रहा है। जीव के अंतर के संस्कार इस गहरी ज्ञान धारा से टूटेंगे। जैसे जैसे ज्ञान अमृत उसके अंतर हृदय में जाएगा, वैसे वैसे उसे स्वयं में भी, स्वयं में भी क्या होगा भैया, स्वयं में भी, स्वयं में भी जो दिन भर चिंताएं बनी रहती हैं, स्वयं में भी जो दिन भर आकुलताएं बनी रहती हैं, जो व्यर्थ की नाना प्रकार की उलझनें बनी रहती हैं, वहां से चित्त हटके आत्मचिंतन की जो धारा प्रकट होगी ना, और आत्मचिंतन की धारा मतलब स्वरूप के चिंतन की जो धारा प्रकट होगी, आत्म स्वभाव की ओर दृष्टि जो उसकी पलटेगी, ये जो धारा उत्पन्न होगी अपने ज्ञान की अविरल धारा, अपने चैतन्य स्वभाव की अविरल धारा, ये धारा ही उसका पुरुषार्थ है। क्योंकि कर्म धारा संसार का कारण है और ज्ञान धारा प्रबल होना, ज्ञान धारा पुष्ट होना, ये मुक्ति का कारण है, सहज मुक्ति का कारण है।
तो आप ये जो सूक्ष्म ज्ञान की गहराइयों का जो अवलोकन कर रहे हैं, जिनेंद्र देव की आज्ञा का जो आप सहकार कर रहे हैं, इस सहकार से बहुत सावधान, सतर्क, इस सहकार से आपके अंतर में जो तत्वज्ञ उत्पन्न हो रहा है, तत्व को जानने वाला जो ज्ञाता, जो अंतर आत्मा का जो जागरण हो रहा है, आत्म जागरण। हम्म, थोड़ी सी गहरी बात है। जो आपको अंतर में जो आपका आत्मा का जागरण हो रहा है, आत्म जागरण हो रहा है, जो आपकी ज्ञान धारा उपलब्ध हो रही है आपके सामने, आपकी दृष्टि के सामने, वो ज्ञान धारा ही आपका पुरुषार्थ है। और देखो आचार्य तारण तरण जिनदेव कह रहा है, परिमाए ग्यारह तत्वानि पेखम, तुम उस अपने जो स्वभाव है उसकी पहचान करो, तत्वानि पेखम, उस तत्व की पहचान करो। परिमाए ग्यारह, इन ग्यारह प्रतिमाओं में आपको जिस तत्व का अनुचरण हो रहा है, कल वांछन किया था ना, दर्शन प्रतिमा, व्रत प्रतिमा, और अपने केवल देश व्रत, अनर्थन व्रत, तीन गुण व्रत, शिक्षा व्रत, कल इनका वांछन किया था अपन ने। वो गुरु महाराज क्या कह रहे थे कि इन सारे व्रतों में जो जो सीमित है, अर्थात जो संयमन, जो संयमन का साधन है, व्रत अपनी मिथ्या प्रवृत्ति को समेट के, अर्थात मिथ्या प्रवृत्ति से विरक्त होके एक अपनी चेतन वृत्ति को ग्रहण कर लेना। जो अपना चेतन में आत्मा है ना, इस चेतन में आत्मा की वृत्ति को ग्रहण कर लेना, इसका नाम व्रत है। देखो भैया, अच्छे से, बहुत शांति से, धैर्य से भैया देखो, सुबह से शाम तक अचेतन में वृत्ति क्या है भैया? देखना, सुनना और मन में इन इंद्रिय विषयों का ही विचार करना, पुद्गल का विचार करना, शरीर का विचार करना, पुत्र परिवार का विचार करना, आकुलता, व्याकुलता, मनरंजन, जनरंजन, ये कानों से सुनना, देखना, पंच इंद्रिय के सारे विषय, ये सारे के सारे विषय, मनोरंजन के सारे विषय, ये सारे विषय बहुत अच्छे से, ये सारे विषय ही एक तरफ से भी क्या है? अशुद्ध है। अशुद्ध मतलब ये सारे विषय ही अचेतन में आचरण है। अब बताओ, ये पूरे के पूरे विषय अचेतन में आचरण है, इंद्रिय जनित, राग के, द्वेष के, मोह के, अपनत्व के, पुत्र के, परिवार के, पूरे के पूरे विषय पुद्गल में है। पुद्गल के अवलंबन से जीव को उत्पन्न हो रहा है, पर के आश्रय से, पर्याय परिणमन पर के आश्रय से जीव को उपलब्ध हो रहा है। अब ये हो गया मनोरंजन।
ये हो गया जनरंजन, ये हो गया कल रंजन। अब जीव का उपयोग जब इन अशुद्ध विषयों में, इन अशुद्ध शब्दों में, इन पर के अवलंबन में ही अपना रस ले रहा है, जब जीव का उपयोग इस अशुद्ध में ही रमा रहा है, इस अशुद्ध में ही रमा के इस अशुद्ध में डूब रहा है, अब बताओ इस अशुद्ध उपभोग से ये, ये अज्ञान में परिणमन से, ये अज्ञान में परिणति से जीव को अनंत संसार का आश्रय हो रहा है। कब? चर्चा सुनते समय भी। भैया चर्चा सुनते समय तो शुद्ध आप शुद्ध शब्द सुन रहे हैं हम, जिन भगवान की वाणी सुन रहे हैं। भैया जिन भगवान की वाणी सुनते समय भी यदि आपको जिन स्वरूप नहीं दिख रहा, अपनी आत्मा का लक्ष्य नहीं है, ध्रुव स्वभाव का ज्ञान अपने अंतर से स्वयं की ज्ञान धारा उपलब्ध नहीं हो रही, स्वयं का स्वरूप का विश्वास नहीं बढ़ रहा, तो इन शब्दों से भी आपका पुण्य का आश्रय भी तो है, पुण्य भी तो संसार के कारण है। हम्म, क्योंकि आपकी कसाय मंद होगी इस समय सुनते समय, तो इस समय भी तो पुण्य का ही आश्रय है इन शब्दों के अवलंबन से, धर्म का आश्रय आचरण थोड़ी ना, चैतन्यमय स्वभाव की प्रतीति थोड़ी ना है, ज्ञानमय विज्ञानमय आनंदमय अपने ध्रुव धाम त्रिकाली परमात्मा में अपनी वृत्ति, व्रत की चर्चा चल रही, व्रत, अपनी वृत्ति अपने चैतन्य में स्वभाव की ओर थोड़ी ना है, क्योंकि जीव की वृत्ति उसकी प्रवृत्ति जिसको संस्कार कहते हैं लौकिक भाषा में, लेकिन यहाँ मोक्ष मार्ग में संस्कारों का कोई काम नहीं है, लेकिन समझाने के लिए जीव की वृत्ति, जीव की प्रवृत्ति, जीव का अपना दर्शन ज्ञान में स्वयं का संस्कार, उसका गुण, जीव की स्वयं की वृत्ति जब शुद्ध चैतन्य की ओर पलट जाए, आहा हा, ये है आनंद की बात। जब जीव के अंतर में स्वयं की आत्मचिंतन की धारा उपलब्ध हो जाए, स्वयं के ज्ञान विज्ञान में स्वरूप का विश्वास बढ़े और स्वयं के अंतर की ज्ञान धारा तत्व की पकड़ सहित, तत्व की गहन निष्ठा सहित, जो अंतरोन्मुख ज्ञान धारा अपने अंतःकरण में बैठे हुए अपने ही परमात्म स्वभाव को जाने, अपने परमात्म स्वभाव का ही अनुभव करे, ये समझ लो, तब, तब जीव को वृत्ति, व्रत में जो उसका स्वभाव है अंतरंग से, निश्चय से, जो व्रतों को उत्पन्न करने का जो उसका स्वभाव है वो प्रकट हुआ। देखो, जब उसकी वृत्ति स्वयं की अनुरूप हुई, गुरु महाराज ने कहा ना, क्या कहा, वे सम्यक शुद्धम ज्ञानम चरित्रम, जब उसकी स्वयं की वृत्ति सम्यक दर्शन में शुद्ध सम्यक्तम, शुद्ध सम्यक्त में ज्ञान और चारित्र में, अर्थात स्वयं के ज्ञान और चारित्र में आचरण करने रूप हुई, तब व्रत आदि सील, जो व्रत का है उन्होंने, व्रत आदि का है, सील तप दान का है, उस रूप उसका चित्त हो गया, चित्त, चित्त की प्रवृत्ति हो गई।
अब देखो, अब भव्य जीव ऐसे, देखो भव्य जीव ऐसे घबराते हैं, ऐसे डरते हैं, भैया अभी हमारे चित्त की प्रवृत्ति इतनी शुद्ध कहाँ है, हमारे चित्त में तो अभी घर दिख रहा है, पुत्र परिवार दिख रहा है, मकान दुकान दिख रहा है, भैया चित्त में अभी जो कर्म उदय वो तो झलक रहा है। अभी मान लो अपन वृत्ति नहीं है, अपन आवृत्ति की भूमिका में है, तो अभी अपने चित्त में तो मान लिया भैया संयोग है, कर्मधारा है, भाव विभाव है, ये सब कुछ मान लिया हमने, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ होए, सारे कर्म उदय, कोई दिक्कत नहीं है। तो कर्म उदय से कोई घबराने वाली बात नहीं है। बात इतनी सी है कि इस चित्त वृत्ति में अपने चैतन्य में परमात्मा स्वभाव का सादर्शनम शुद्धम मलम विमुक्तम, जो शुद्ध है, बुद्ध है, नित्य है, निरंजन है, शाश्वत है, त्रिकाल जयवंत स्वभाव है, कर्म मल से मुक्त है, ऐसे स्वभाव का दर्शन कितना प्रगाढ़ है कि मैं तो आद्य मनादि शुद्ध, ऐसे ध्रुव स्वभाव का बिल्कुल श्रद्धान प्रचंड तेज कितना जोर शोर से है। जितना जोर शोर से ये प्रचंड श्रद्धान होगा, जितना जोर शोर से ये श्रद्धा होगी, उतनी ज्ञान धारा अपने आप प्रकट होगी, और उतनी ज्ञान धारा प्रकट होगी तो उतना कर्मों से भिन्नता का भाव अपने आप ही आएगा, अपने आप ही, अपने आप ही पर पर्यायों में आकुलता महसूस होने लगेगी, अरे यार ये पर में रहना तो आकुलता है। और जब तक पर में रहना आकुलता नहीं लग रही, जब तक जीव का ज्ञान जागृत नहीं हुआ। देखो छूट नहीं, छूट पाएगा ये नहीं कह रहा, छूटना बहुत बड़ी बात है, लेकिन अभी पर में आकुलता लगने लगेगी, पर पर्याय में आकुलता लगने लगेगी। और भैया ये समझ लो, यही तो पर में आकुलता लगने लगी, रोना गाना नहीं, आकुलता लगने लगी, क्या करें, कैसे जा रहे हैं, ऐसा नहीं। यदि ज्ञान को पर में आकुलता लगने लगी, अभी पर, पर, पर पर्याय पर परिणमन, यदि ये दिखने लगा कि हाँ ज्ञानी साधक को ये दिखने लगा कि हाँ यार ये तो दुख का कारण है, ये तो दुख का साधन है, यदि अंतर में ऐसा थोड़ा बहुत भी वेदन होने लगा, अर्थात थोड़ा बहुत भी ऐसा अनुभव होने लगा श्रावक को, ज्ञानी श्रावक को ही हो सकता है, यदि थोड़ा बहुत भी अनुभव होने लगा कि यार ये पर पर्याय तो अनिष्ट का मूल है, ये पर पर्याय तो दुख का कारण है, इन पर पर्यायों के कारण ही अनंत चौरासी लाख योनियों का वर्त का जो ये बर्तना हो रही है, अर्थात दुख का जो भोग हो रहा है, जन्म मरण रूप जो आकुलता को ये जो जीव भोग रहा है, ये भोग, ये अशुद्ध उपभोग, ये सब, ये सब संसार के प्रपंच रूप ही है। और इस प्रपंच में उलझ के मेरी आत्मा को एक पल का सुकून और शांति नहीं मिलेगी। यदि ये बात अंतर से थोड़ी देर के लिए भी जीव के अंतर में आ रही है, वो उसकी ज्ञान धारा जागृत हो रही है। अंतर से उसको इन पर्यायों से भिन्न होने का ये दुख विकल्प रूप, ये जितने भी संयोग चल रहा है, ये दुख रूप लग रहा है, और इसके बीच में उसको ज्ञान धारा प्रकट हो रही है। अहो मैं तो चैतन्य में आत्मा हूँ, मैं तो ज्ञान में आत्मा हूँ, ऐसा निर्णय साथ में है, ऐसा निश्चय भी साथ में चल रहा है कि हाँ मैं तो स्वानुभव में चेतना हूँ। रुझान तत्व का बना हुआ है, जाने के लिए निर्विकल्प स्वभाव की रुचि है, रुझान तत्व का बना हुआ है, मैं ज्ञाता दृष्टा भगवान आत्मा, ऐसा संयोग में स्वभाव में ऐसा रंजायमान होने का भाव है। तो भव्य आत्मा ये समझो कि अब इस जीव का ज्ञान मार्ग प्रारंभ हो रहा है या ज्ञान मार्ग प्रारंभ हो चुका है। ये ज्ञान मार्ग के साधक के लक्षण हैं और गुरु महाराज के ग्रंथ इस ज्ञान मार्ग से आगे बढ़ने वाले ग्रंथ हैं। ध्रुव स्वभाव की निश्चल श्रद्धा सहित भेद प्रभेद की दृष्टि को छोड़ के एकमात्र अभेद परिमा ग्यारह तत्वानिपेखम। अब करो परिमाओं में आचरण, व्रत में आचरण करो आप। अब आप लो सील आदि व्रत को, मेरे व्रतों तक का वांछन तो अपना कल हुआ था, अब सील आदि व्रत को लो, सील को लो, तप को लो, दान को लो। तो भाई क्या है सील? अच्छा बताओ कुशील क्या है? भाई पर स्त्री रमणता कुशील है। और क्या है ये कुशील? पर में अनुरक्त होने का नाम कुशील है। अच्छा, अर्थात पर स्त्री आदि पर्याय में रमणता का नाम कुशील है। अपनी दृष्टि को अर्थात अपने अपने आप के अपने अपने अतीन्द्रिय आत्मा के उपभोग को छोड़ के, बहुत अच्छे से अपने अतीन्द्रिय आत्मा के उपभोग को छोड़ के आपका जो इंद्रिय विषय में आचरण हो रहा है, निश्चय से इसका नाम कुशील है। कुशील अर्थात सच्चा सील ना हो जिसका, जिसका सील भंग हो। तो भैया अपन बाहर में व्यभिचारी जीवों को, व्यभिचारी लोगों को कहते हैं भैया कुशील का सेवन करने वाले हैं, कुशील कुशील को करने वाले हैं, उनसे तो गिलानी होती है, उनसे तो कुशी, उन्हें तो अपन कुशील कुशील का सेवन करने वालों को तो अपन पापी कहते ही हैं, दुराचारी कहते हैं, व्यसनी कहते ही हैं। लेकिन भव्य आत्मा यहाँ सील की परिभाषा तो बताओ। हम्म। भैया एक समय के लिए भी इंद्रिय विषयों से अपना संपर्क टूटा है क्या? एक समय में भी चैतन्य में स्वभाव की अनुभूति में रमाए हो क्या? एक क्षण के लिए भी अपने वीतराग अतीन्द्रिय चैतन्य ब्रह्म स्वभाव की गर्जना तुम्हारे अंदर से निकली है क्या?
एक क्षण के लिए भी कि अंतर ज्ञान धारा का प्रकाश केवल ज्ञान में अर्क सुअर्कमयी चिदानंद जिनात्मनम, मैं तो आनंद स्वरूप चैतन्यमय परमात्मा हूं। क्या ऐसा शोर तुम्हारे अंदर से उछला है क्या? ओहो, क्या कभी ज्ञान अपने ज्ञान रूप को ही ज्ञेय आकार बना के क्या उस ज्ञान आनंद की मस्ती में मस्त हुआ है क्या? अरे भव्य आत्मान, यदि अपना ज्ञान ज्ञान में स्वभाव को ज्ञेय बना के यदि अपने ज्ञान की मस्ती में उछला है तो भव्य आत्मान ये ही आत्मा का सील है। आत्मा का सील है, आत्मा का सील है। और जिस आत्मा को ऐसा सील है वो ही आत्मा कुशील से रहित है। सील व्रत, भगवान सील, भैया ऐसा सील व्रत तो हमने कभी नहीं सुना, बस नहीं सुना। यही तो, यही तो है सबसे बड़ी बात, यही तो है कि तुमने ऐसा सील व्रत नहीं सुना। ये तुमने ये सील व्रत को सुना होता, या तुमने सील को धारण किया होता तो फिर तुम्हारी मुक्ति नहीं हो गई होती। यहाँ तो अपनी रुचि की बात है ना, मैं मूलतः तो बात यही है कि रुचि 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 रुचि। अच्छा, अब सील व्रत लेने की बात करो तो लोग वो कह देंगे हाँ भैया हम ब्रह्मचर्य का पालन करने की कोशिश करेंगे। वो भी कोई लाखों में से दो चार लोग होंगे वो ऐसा बोल पाए तो, वो भी मजबूरी में। नहीं तो भैया ये सील की, संयम की ये भावनाएं जीव के अंदर से विलुप्त हो गई हैं। सील संयम आदि के लिए प्रति का भाव जीव के अंदर से लुप, लु, बिल्कुल लुप्त हो गया है। और इस पंचम काल के प्रकोप में, इस पंचम काल में कलयुग में जीव के ऊपर काम का, भोग का, राग का, मोह का, इंद्रियों में भौतिकता में भौतिक सुखों को बढ़ाने का, भौतिक सुखों को वृद्धिगत करने का, भौतिक सुखों को और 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 अधिक बढ़ाने का, ये ये आज के टाइम ये फैशन है, अर्थात आज के टाइम स्टैंडर्ड मानते हैं। पहले पूर्व पूर्व कालों में संयम को श्रेष्ठ मानते थे, संयमी जीव की पूजा होती थी। पूजा मतलब ये आजकल जैसे मुनियों की हो रही है ऐसी ये नहीं, ये सब दिखावा, ये सब ये नहीं, आडंबर नहीं। मतलब जो सील ले लेता था, संयम ले जाता ले लेता था, शुद्ध सील संयम, तो उसको श्रेष्ठ मानते थे। आजकल क्या हो गया, आजकल जिसके पास जितना धन, जिसके पास जितनी भौतिक साधु साधन, जिसके पास जिसके भौतिक उपभोग, उसको श्रेष्ठ मानते। पहले अधिकार शासन धर्मात्माओं के पास होते थे, आजकल आजकल कर्मात्माओं के पास होते हैं। तो भैया ये युग का परिवर्तन है, और इस युग के परिवर्तन में जीव की मानसिकता भी उतनी तेजी से परिवर्तित हुई है, और जीव की मानसिकता का परिवर्तन भी इस कलयुग के हिसाब से ही है।
तो भैया कुशील, अज्ञान, मोह, वासनाओं, इनका पुतला है ये जीव इस समय वर्तमान वर्तमान पर्याय में। मन की इच्छाओं और वासनाओं का पुतला है ये जीव। अब बताओ, इस इन इच्छाओं कामनाओं के पुतले से कह रहे हैं कि सील व्रत का पालन करो। तो भैया आधे से ज़्यादा 99% लोग तो वैसे चले जाएँगे। वो कहेंगे भैया आप ये तो भैया नियम दिलवाने की बात कर रहा है, ये जगह ही छोड़ के चलो। एक आध परसेंट रुकेंगे तो बाहर से कह देंगे हाँ भैया कोशिश करेंगे। कोई ले भी ले ब्रह्मचर्य तो भी भैया ये पता कि ब्रह्म स्वभाव की रमणता को जानते हो या नहीं जानते, अतीन्द्रिय आत्म स्वरूप को पहचानते या नहीं पहचानते, अनादिकाल से अनंत काल तक प्रकाशित रहने वाले अपने ध्रुव केवल ज्ञान में शुद्ध वीतराग स्वरूप को जानते हुए नहीं जानते, अंतर से ज्ञान विज्ञान में स्वभाव की ललकार उत्पन्न होती है या नहीं होती? हे भव्य आत्मा, यदि अंतर से ज्ञान विज्ञान में स्वरूप की ललकार उत्पन्न नहीं होती, अंतर से अतीन्द्रिय आत्म स्वभाव में रमणता नहीं होती, अंतर से ध्रुव स्वभाव की अंतर से मस्ती जय जयकार उत्पन्न नहीं होती, तो हे जीव आत्मान, हे भव्य आत्मान, इस तीन काल में भी, तीन लोक में भी किसी प्रकार से तुम किसी भी तरीके से कुशील भाव से नहीं छूट सकते। किसी भी तरीके से कुशील भाव से नहीं छूट सकते, क्योंकि कुशील से छुड़ाने वाला है सील। व्यवहार में भैया पर स्त्री रमणता का परित्याग या स्त्री रमणता का परित्याग, लेकिन भैया अंतर में सील व्रत इंद्रियों में आचरण हो रहा है अनादिकाल से, उस संस्कार को तोड़ने का नाम है कुशील का त्याग, सील व्रत। आत्मा में रमणता को तो जानो। अरे आत्मा में जो जीव रमण करेगा बताओ पर में देखेगा क्यों? वो तो तुम तो पर में पर स्त्रियों में रमणता की बात कर रहे हो, तुम तो पर स्त्रियों को स्पर्श की बात कर रहे हो, वो तो पर स्त्री पर्याय हो या पुरुष पर्याय हो, वो तो इस पर इंद्रिय विषय भोगों की तरफ देखेगा भी नहीं। अब जो देखेगा ही नहीं वो रमण क्यों करेगा, ये बताओ। तुम तो छोड़ने की बात कर रहे हो, वो तो देखने ही, वो तो देखेगा ही नहीं, क्यों? आत्मरमणता जिसको उत्पन्न हुई है, या फिर ये बोलो आत्म रमणता की ओर जिसकी दृष्टि गई है, स्वरूप रमणता आतीन्द्रिय सुख की ओर जिसकी दृष्टि गई है, ऐसा दृष्टा इस इंद्रिय विषय भोगों की तरफ देखेगा ही क्यों? भैया अभी संस्कार तो उसके पास भी चारित्र मोहिनी के उदय से उसके संयोग हो सकता है उसका इंद्रिय विषय भोगों का। भगवान चारित्र मोह के उदय से संयोग हो सकता है इंद्रिय विषय भोगों का, लेकिन दर्शन मोह का उदय नहीं होने से उसको ये विषय भोग एकदम जड़वती भाषित होना है, जड़वत, रसहीन। भाई चारित्र मोह की वजह से रस तो आएगा उसे कसायों का। अरे भगवात्मान, तीन चौकड़ी कसायों का रस आए तो भी क्या हुआ, लेकिन अनंत संसार अनंत अनुबंधी का रस ना होने से वो रस आते हुए भी वो रस रस का साधन नहीं है, वो रस दुख का साधन है। ये ज्ञानी जीव की स्थिति है अंतर की। वो रस रस का साधन नहीं है, वो रस दुख का साधन है। मन इच्छा करेगा, मन वासना में लिप्त होगा, इच्छाएं हो सकती हैं, लेकिन वो इच्छाएं सुख का कारण नहीं है, वो इच्छाएं दुख का कारण है। जो जीव इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए भागने लगे, इच्छाओं के पीछे भागने लगे, वो तो अज्ञानी, वो तो मूढ़। और जो जीव इच्छाएं हो रही हैं, इच्छाओं को जान रहा है, इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए तैयार भी है, लेकिन इच्छाएं दुख का कारण है ऐसा जान के उन इच्छाओं को अपने आत्मबल से समन कर दे। इच्छा निरोधा तपा। अब आई तप की चर्चा, इसका नाम है तप। इच्छाओं का निरोध हो जाए अंदर से, इच्छाएं उत्पन्न ही ना हो। गाथा का वांजन पूरा हो रहा आज। इच्छाएं उत्पन्न ही ना हो, इच्छाएं समन हो जाए, इच्छाओं को पूर्ति करने का जो अनुराग है वो इच्छाओं को पूर्ति करने का अनुराग टूट जाए, इच्छा निरोधा तपा, उस समय जानो कि आपका आप तप हो गया। हम्म। अपने अंतर में तपस्यारण प्रारंभ हो गया। भैया कैसा तप, अभी तो भैया बाहर से जंगल में गए नहीं है, साधु हुए ही नहीं है, अभी तप कैसा? अरे भव्यात्मा, इस संसार में, इस संसार में जो अनंत संसार को बढ़ाने का साधन है वो आशा, तृष्णा, क्षुधा, वो सब इच्छाएं तो हैं, और इस इच्छा का निरोध होना मतलब अनंत संसार का निरोध होना। मन की इच्छाओं की प्रवृत्ति पर लगाम कस जाना, अनंत अर्थात अनंत संसार के परिभ्रमण पर लगाम कस जाना। मन की इच्छाओं की प्रवृत्ति को सीमित कर लेना, मन की इच्छाओं को अपने अधीन कर लेना, ज्ञान के बल पे होती है। लेकिन शुभ से अशुभ करने की बात नहीं कर रहा है भैया, मंदिर जाने की कर लो, घर में रोटी बनाने की तो मंदिर जाने की कर लो, शुभ अशुभ को शुभ कर लो, जे, जे नहीं है धर्म। अरे शुभ और अशुभ दोनों की इच्छाओं को अपने आत्मबल से अपने अधीन कर लेना कि यार ये इच्छाएं मेरी आत्मा का स्वभाव नहीं, इच्छाएं आत्मा में नहीं होती, तो फिर इच्छाएं मन में होती हैं। हम्म। इच्छाओं के इच्छाओं से पूर्ति आत्मा की रस की नहीं होती, इच्छाओं से सुखी आत्मा नहीं होता, इच्छाओं की पूर्ति से अनुकूलता आत्मा को नहीं मिलती, इच्छाओं की पूर्ति से, इच्छाओं से, इच्छाओं के पीछे भागने से अनंत कर्म और बंध होते हैं, जिससे आत्मा अकलित होती है। इच्छाओं के पीछे भागने वाला तो ये मन है, इच्छाओं की वांछा करने वाला तो ये मन है, और ये मन पंच इंद्रियों के पीछे इच्छाओं के लिए बिल्कुल ललायत करता है, अज्ञानता के लिए ललायत करता है। हे भव्य आत्मन, तुमने इस मन से परे, इस मन की व्याधि से परे, इस मन के इस झूठे प्रपंच से परे, इस मन की कामनाओं से परे, यही तुमने आत्म मनन को जान लिया कि मैं तो परिपूर्ण चेतन में परमात्मा हूं, इन इच्छाओं से मेरा कोई संबंध ही नहीं है। तो इस समय से तुम तपस्वी हो, इस समय से तुम तपस्वी हो, इस क्षण से तुम तपस्या में हो। भैया हमने तो कोई व्रत ही नहीं लिया, हम तपस्या कैसे कर सकते हैं? अरे भगवान, तपश्चरण अंतर से प्रारंभ होता है। जब जीव शुभ अशुभ की इच्छाओं से विरक्ति का भाव उत्पन्न कर लेता है, शुभ अशुभ भाव से अपना संबंध तोड़ देता है और ज्ञान धारा में प्रवृत्त होके, आत्मधारा में प्रवृत्त होके अपने आत्मरंजन में मस्त होता है, ज्ञान धारा में अपना उपयोग चित्त लगाता है। देखो गुरु महाराज ने कहा, व्रतानी तप दान चेतम, चित्त लगाने की बात है। जब ज्ञान धारा में अतुलित आत्मा की अतीन्द्रिय आत्मधारा में, जब ज्ञान धारा में अपना चित्त लगाता है, जब जीव का चित्त अपनी अपनी अंतरंग में अपनी ज्ञान धारा में लगता है, तो जहां चित्त अपनी अपनी ज्ञायक स्वभाव की ज्ञान धारा में एकाग्र चित्त होता है, उसी समय से इस जीव का तपश्चरण प्रारंभ हो जाता है। और यही वो तप है भैया जो निकांक्षित अंग से उत्पन्न होता है। यही वो तप है कि समस्त कांक्षाओं से रहित मेरा अतीन्द्रिय दुख स्वभाव, समस्त इच्छाओं से रहित मेरा अतीन्द्रिय दुख स्वभाव, यही वो तप है जो सम्यक्त शुद्धम, जो शुद्ध सम्यक के आचरण को प्रवृत्त करता है जीव के अंदर में, जो जीव की की प्रवृत्ति को अपने दर्शन ज्ञान में अभेद स्वभाव से कसता है कि आओ मैं तो ध्रुव हूँ, आओ मैं तो निराकार चेतन में आत्मा हूँ, अहो मैं तो ज्ञान विज्ञान में ध्रुव केवली परमात्मा हूँ, मेरा तो इन पर पर्यायों से, इन परिणामों से, इन इच्छाओं से कोई संबंध ही नहीं। इच्छाएं मुझसे भिन्न है, इच्छाएं मेरा स्वरूप नहीं है, और मैं अतीन्द्रिय शुद्ध चेतना इनसे विरक्त एकदम प्रकाशवान ज्ञायक स्वरूप भगवान आत्मा हूँ। ध्रुव शुद्ध विज्ञान में मेरा स्वरूप है, अनंत अभेद तिंकोत्कीर्ण प्रकाशवान मेरा स्वभाव है। जहाँ जीव को अंतर से ये जिनेन्द्र भगवान की देवध्वनि सीधे अंतर आत्मा में भिद्दती है, क्या हो अहम ब्रह्मास्मि सिद्धम, जहाँ अंतर से जीव के ज्ञान में ये जिन भगवान के वचनों की ललकार अंतर आत्मा में भित्ती है, जिस पल ये ललकार जीव के अंतरात्मा भित्ती है, उस समय ये जीव इन इच्छाओं के प्रपंच से परे अपने अनिच्छ, अपने अतीन्द्रिय ध्रुव स्वभाव को स्वानुभूति में लेता है। और जिस समय ये अतीन्द्रिय ज्ञान विज्ञान में स्वभाव स्वानुभूति में आता है, अपनी दृष्टि में दृष्टिगोचर होता है, अपने स्वभाव की श्रद्धा को प्रबल करता है, उसी पल उसी पल इस जीव का सच्चा तप में आचरण प्रारंभ हो जाता है। ऐसा तप प्रारंभ होता है, ऐसा तप प्रारंभ होता है, ऐसा अंतर्ज्ञान का बल, ऐसा ज्वर उत्पन्न होता है, जिस ज्ञान के बल पे, जिस आत्मज्ञान के बल पे ये सारे कर्म धीरे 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 करके टूटने लगते हैं। भाई कर्मों का टूटना क्या है? अरे भैया, अनादिकाल की इच्छाओं और अनादिकाल के अपने इंद्रिय भोगों में प्रवृत्ति करने के जो संस्कार हैं, जनरंजन, कलरंजन और मनरंजन के, इन संस्कारों का टूटना ही कर्मों का क्षय होना है। कर्मों का ये क्षय होना ये थोड़ी ना है कि भैया क्या, भैया कर्मों का क्षय होना मतलब क्या, भैया बुखार था तो ठीक हो गया तो कर्म क्षय हो गए। हट, ये तो बाहर की औपचारिक क्रिया है, इसका नाम कर्मों का क्षय होना नहीं है। भाई फिर कर्म का, कर्मों का क्षय होना किसे कहते हैं? भाई कर्मों का क्षय होना अर्थात मिथ्या, मद, मोह, आशा, तृष्णा, लोभ, स्वार्थ, काम, अहंकार, इनके जो संस्कार हैं, इन संस्कारों का अंतर से गलना, इन मिथ्या संस्कारों का अंदर से गलित होना, इन मिथ्या संस्कारों का अंतर से टूटना, इस संस्कारों के टूटने का नाम है कर्मों का क्षय होना। भाई जो बाहर में कर्म क्षय होते हैं वो वो तो द्रव्य कर्म है, वो तो कर्मों का परिणाम है, वो क्षय होने रूप परिणाम नहीं है। कर्म स्वभाव संक्षिप्तम। कर्म तो भैया आप भैया अभी आप कितने साल के हो? ग्यारह साल के। कल ग्यारह साल की उम्र कब क्षय हो जाएगी? ग्यारह साल एक मिनट हो जाएगा तो ग्यारह साल की उम्र क्षय हो जाएगी, ग्यारह साल एक मिनट की उम्र हो जाएगी। बारह साल के हो जाओगे तो ये ग्यारह साल का पूरा कालम खत्म हो जाएगा। ये कोई कर्मों का खिपना थोड़ी ना है, कर्मों का क्षय होना थोड़ी ना है, ये क्षय होना थोड़ी ना कर्मों का। भैया अभी क्या बोलते हैं, अभी हमारा ये काम चल रहा है, फिर ये काम बंद हो जाएगा, दूसरा काम चालू हो जाएगा, ये ये छः, ये थोड़ी ना है। भैया अभी रोग है, रोग ठीक हो जाएगा, ये थोड़ी कर्मों का क्षय होना, ये तो ये तो परिणमन चल रहा है कर्मों का। एक के बाद दूसरी परिणमन कर्मों की श्रृंखला, दूसरे के बाद तीसरी परिणमन रूप कर्मों की श्रृंखला, तीसरे के बाद चौथी परिणमन रूप कर्मों की श्रृंखला। श्रृंखला कहाँ टूट रही? श्रृंखला कहाँ टूट रही? एक के बाद दूसरे, दूसरे के बाद तीसरे, तीसरे के बाद चौथे, चौथे के बाद पांचवे, पांचवे के बाद छठे। कर्म तो जहाँ के तहाँ बने हुए हैं ना, कर्म छह थोड़ी ना हो रहा है। एक से अनंत, अनंत से और अनंत, अनंत से और अनंत, ये तो बढ़ते जा रहे हैं।
एक भी कर्म क्षय नहीं हो रहा। कर्मों का क्षय होना क्या है? इस अनिच्छ स्वभाव से, स्वानुभूति से, तत्व के श्रद्धान से, यथार्थ जिन भगवान के वस्तु स्वरूप से, जिन भगवान का जो वस्तु स्वरूप है उस वस्तु स्वरूप को स्वीकार करके जो अनादिकाल के जो अंतर में संस्कार पड़े हैं, इन संस्कारों में आग लगने का नाम है कर्मों का टूटना। इंद्रिय विषय भोगों के संस्कार टूटे, इन इंद्रिय विषय भोगों के संस्कारों की जो लोलुपता पड़ी हुई है वो लोलुपता खत्म हो। भैया जैसे ये संस्कार टूटेंगे, जैसे ही ये लोलुपता टूटेगी, वैसे ही समझो कर्म क्षय हो गए। हम्म। कर्म क्षय मात्र संस्कार टूटने से हो सकते हैं बस। जब तक जीव के पास संस्कार है, अशुद्ध संस्कार है, तब तक तीन काल में भी कर्म क्षय होने वाले नहीं हैं। कर्मों को क्षय करने का उपाय मात्र एक संस्कारों को तोड़ना है। जितनी जल्दी संस्कार टूटेंगे जीव के, जितनी तेजी से संस्कार टूटेंगे, उतनी उतनी जल्दी उसको रिलीफ मिलेगा, जितनी तेजी से संस्कार टूटेंगे। भैया कहते हैं ना, संस्कार को तोड़ना ही तो साधना है। आपके संस्कारों को तोड़ना ही तो साधना है। यदि आपके संस्कार नहीं टूटे तो फिर साधना का आएगी, आपकी साधना का आएगी। संस्कार टूटना चाहिए, अंतर से टूटना चाहिए, अंतर अंतर आत्मा से संस्कारों में आग लगना चाहिए। भैया अंतर आत्मा से आग लगना चाहिए संस्कारों में। अंतर आत्मा में आग, अंतर आत्मा से आग लगेगी ना संस्कारों में, जब ही मुक्ति का मार्ग बनेगा। हम्म। भैया अब जीव कह रहा है कैसे लगे, ये कैसे करें, क्या करें, क्या, क्या करें? भाई आप आत्मा की रुचि लगाओ, स्वभाव की रुचि लगाओ। स्वभाव की रुचि लगेगी, शुद्धात्मा की रुचि लगेगी तो संस्कार टूटेंगे। वो संस्कार टूटेंगे तो मुक्ति का मार्ग बनेगा। शल्य विकल्प करने से नहीं बनेगा, लेकिन संस्कारों को तोड़ना पड़ेगा। क्या करें भैया संस्कारों को तोड़ने के लिए? ये यही तो मूल, यही तो सबसे बड़ी मूल बात है कि संस्कारों को तोड़ने के लिए सबसे पहले स्वभाव का स्वभाव, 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 स्वभाव और स्वभाव, अपने स्वभाव का कितना श्रद्धान है अपने पास, बस ये देखो अपने ध्रुव स्वभाव की कितनी प्रगाढ़ आस्था है, कितना गहरा विश्वास है कि हाँ मैं तो वो ध्रुव चैतन्य में, परम अतीन्द्रिय आनंद में, शुद्ध बुद्ध चैतन्य में निराकार सत्ता ही हूं। इतनी कितनी वजनदारी है अपनी आत्मसत्ता की, अपनी आत्मसत्ता की कितनी वजनदारी है आपके अंदर में। स्वभाव, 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 स्वभाव और मात्र स्वभाव, स्वभाव का कितना दृढ़ श्रद्धान है आपके अंदर में। जितना गहरा श्रद्धान आपका स्वभाव का है, जितनी गहरी आस्था आपको स्वभाव की है, उसके बल पे ये संस्कार टूटेंगे बस। संस्कारों का क्षय अपने स्वभाव की श्रद्धा से होगा।
अपनी अंतरात्म स्वभाव की श्रद्धा से होगा। भैया देखो, बहुत सूक्ष्म सी बात है, बहुत सूक्ष्म सी बात है, और वो सूक्ष्म सी बात अनुभव में कब आएगी? बहुत सूक्ष्म सी बात अंतर श्रद्धान में कब आएगी? वो सूक्ष्म सी बात अंतर सिद्धांत में तब आएगी, अनुभव में तब आएगी जब आपका उपयोग अज्ञान धारा से पलटेगा और जिन भगवान के वचनों की ज्ञान धारा को अंगीकार करेगा। अंतर से अंगीकार करने की बात है यहाँ तो। यहाँ बुद्धि के विकल्पों का काम नहीं है, समझने और समझाने का काम नहीं है, यहाँ तो एक बार में स्वीकार करने का काम है कि हाँ सत्य है, ध्रुव है और प्रमाण है। जहाँ एक बार में अंतर से स्वीकार हुआ, जहाँ एक बार में अंतर से लगन लगी, जहाँ एक बार में अंतर की ललकार उत्पन्न हुई, वहां एक क्षण में शुद्धि और सिद्धि और मुक्ति, वहां एक क्षण में मुक्ति, वहां एक क्षण में निर्वाण। एक बार अंतर से लगे ललकार कि मैं ब्रह्म स्वरूपी परमात्मा ही हूं, बस इतना ही तो खेल है इस संसार का, इस चतुर्गति संसार के परिवरण से छूटने का इतना ही तो खेल है भव्य आत्मा, ये अपने स्वरूप का बहुमान। हम्म, स्व समय में जो अपनी सत्ता है, शुद्ध समय में जो अपनी सत्ता है, उस शुद्ध समय में सत्ता का बहुमान, उस शुद्ध समय में सत्ता का गौरव। देखो भैया क्या क्या हो गया, कितनी आसानी से हो गई। देखो ग्यारह प्रतिमाएं कितनी सरलता से गुरु ने तत्वानि पेखम, तत्व में कितनी आसानी से समझा दी। भैया व्रत कितने सरलता से जाने अपन ने, शील व्रत कितनी सरलता से जाना अपन ने, तप कितनी सरलता से जाना अपन ने। अब बची दान। भैया दान, भैया देखो दान से सच्चा सच्चा मार्ग और कोई सा नहीं है। एक बार अपने उपयोग को एक बार अपने त्रिकाली परमात्मा के दान में लगा दो, बस। एक बार उपयोग को एक बार कह दो कि हे भव्य, हे भव्य जीवात्मा, हे भव्य, क्या उपयोग को क्या संबोधन दोगे? हे भव्य, अर्थात उपयोग को क्या होगा? हे ज्ञान, हे ज्ञान दर्शन में शक्ति, हे उपयोग, एक बार तू अपने शुद्धता को प्रकट कर। एक बार अपनी शुद्धता को प्रकट करके, एक बार अपने शुद्ध भाव को उपलब्ध करके, एक बार त्रिकाली की ओर जा तो। यहाँ दान, एक बार उपयोग दान देना प्रारंभ तो करें, एक बार दाता बने तो, एक बार अपने विराट स्वरूप को जाने तो, एक बार अपनी विराट चेतना को देखे तो, एक बार अपनी शक्ति को जाने तो, उपयोग को ये महसूस तो हो कि मैं शुद्ध उपयोग में हूं, दर्शन ज्ञान को ये वेदन तो हो, अर्थात ये स्वयं की अंतर की स्वीकारता में उपलब्ध तो हो कि ज्ञान गुण भी शुद्ध है और दर्शन गुण भी शुद्ध है, उपयोग का स्वभाव शुद्ध उपयोग में ही है। एक बार अंतर से स्वीकारता तो हो कि मैं उपयोग, मैं उपयोग शुद्ध उपयोग में हूं।
एक बार यदि इस जीव आत्मा ने, इस उपयोग ने अपने शुद्ध उपयोग को, शुद्ध दर्शन ज्ञान को इस शुद्धता से स्वीकार किया, शुद्ध दर्शन ज्ञान में अपने शुद्ध उपयोग को स्वीकार किया, तो भैया एक बार का शुद्ध परिणाम भी, एक समय की शुद्ध भावना भी, शुद्ध की बात चल रही है, एक समय की शुद्ध भावना भी क्या करती है, सीधे स्वभाव को दान देती है, अपने अनादि अनंत ज्ञान स्वभाव को दान देती है। और ज्ञान स्वभाव जैसे ही देखता है कि ओह ये शुद्ध भावना है, ज्ञान स्वभाव जैसे ही देखता है कि ओह ये शुद्ध उपयोग है, ज्ञान स्वभाव जैसे ही देखता है कि ओह ये तो शुद्धता का भाव है, वैसे ही वो ज्ञान स्वभाव इस शुद्धता के भाव को ग्रहण कर लेता है। और जैसे ही ज्ञान स्वभाव इस शुद्धता के भाव को ग्रहण करता है, उस समय तात्र दात पात्र तत् विशेष उपयोग स्वभाव में हो जाता है, उपयोग स्वभाव में ही हो जाता है। और जैसे ही उपयोग स्वभाव में, यदि एक समय के लिए भी उपयोग स्वभाव में होता है तो उस समय स्वानुभूति काल बकता है, उसी समय सम्यक दर्शन की उपलब्धता हो जाती है, उसी क्षीण, उसी समय संसार क्षीण हो जाता है, क्षय हो जाता है, बिल्कुल निस्त नाबूद हो जाता है, क्षण मात्र में बिला जाता है, एक समय में बिला जाता है संसार। हे भव्य आत्मा, जब एक समय के शुद्ध दान में, एक समय के शुद्ध दान में जब अनंत संसार क्षय हो जाता है, यदि ये दान में तेरी नित्य रुचि लग जाए, चेत नेत्वम, यदि इस दान में तेरा चित्त लग जाए, शुद्ध व्रत में, शुद्ध शील में, शुद्ध परिमाव में, शुद्ध तप में, शुद्ध दान में यदि तेरा चित्त लग जाए, तो बताओ कहाँ का अनंत संसार, कौन सा अनंत संसार, कौन से संसार की यात्रा, यदि तेरा चित्त इनमें लग जाए तो गुरु महाराज कह रहे सम्यक शुद्धम ज्ञानम चरित्रम। तो भैया शुद्ध सम्यक दर्शन में ज्ञायक ज्ञान भगवान में, मैं ज्ञायक ज्ञान विज्ञान में तत्व, ऐसा भैया अंतर से स्वरूप का बोध रहेगा। क्या सम्यक शुद्धम, शुद्ध सम्यक की उत्पत्ति होगी भैया, ज्ञानम चरित्रम, सम्यक ज्ञान और चारित्र का आचरण प्रकट होगा। यही मोक्ष मार्ग है चेतन। भाई कैसा मोक्ष मार्ग है? सा दर्शनम शुद्धम, जहां दर्शन में अशुद्धता नहीं होगी, जहां दर्शन में अपना शुद्ध समय शुद्धात्मा स्व समय परमात्मा होगा, मलम विमुक्तम, सारे द्रव्य कर्म, भाव कर्म, नो कर्म, इन सब की सत्ता को विध्वंस करता हुआ मैं अतीन्द्रिय ज्ञान विज्ञान में ज्ञायक चेतन स्वरूप परमात्मा। हम्म। जहां अपनी सत्ता का जोर उठ रहा हो, जहां अपनी सौ सौ समय में सत्ता का जोर उठ रहा हो कि हाँ वो परिपूर्ण चैतन्य में परमात्मा सत्ता वही तो मैं हूं, ज्ञायक ज्ञान पिंड परमात्मा सत्ता है तो मेरी सत्ता है। जहां अपनी सत्ता का बहुमान, अपनी सत्ता का शौर्य हो, अपनी स्वसत्ता का, भैया बहुत सरल है, कोई बहुत बहुत मुश्किल कोई कार्य नहीं है, बहुत मुश्किल कोई काम नहीं है यहाँ। यहाँ कोई बहुत मुश्किल काम की बात नहीं चल रही, यहाँ तो सहज बात चल रही है, सहज, बिल्कुल सहज। कि आपको ऐसा सहज अपने आत्म स्वभाव का बहुमान है? सहज, क्या आपको ऐसे सहज जिनेन्द्र भगवान के वचनों की ऐसी महिमा है? आप सच्चे दान को जानते हैं, आप सच्चे व्रत को जानते हैं, क्या आप सच्चे सील को जानते हैं? यदि आप जानते हैं सच्चे सील, दान, तप को, यदि आप जानते हैं जिनेन्द्र भगवान की वाणी को, तो आपका चित्त वास्तविकता में आपकी आत्मा के सन्मुख ही रहेगा। आपका चित्त इन पर पर्याय में, इन अशुद्ध भावों में जाएगा ही नहीं। भाई क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि चित्त अशुद्ध भाव में इसलिए नहीं जाएगा, पाप परिक्रम में इसलिए नहीं जाएगा, क्योंकि जिसे अमृत चखने मिल रहा हो वो विष पीने क्यों जाएगा? और अब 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 यार यहाँ कोई प्रश्न कर सकता है, क्या प्रश्न कर सकता है भैया? लेकिन अभी हमारा चित्त तो उस ओर जा रहा है, पाप की ओर जा रहा है, घर गृहस्थी की ओर जा रहा है, इंद्रिय विषयों की ओर जा रहा है, अभी हमारा ये परिणाम रुक ही नहीं रहा है। तो भैया अभी कमजोरी है, टॉनिक लेना पड़ेगा। जिन भगवान के वचनों का ये अमृत ये ग्रहण करना पड़ेगा। दर्शन ज्ञान में चारित्र की जो उपदेश आचार्य जिन तारण तरन देव दे रहे हैं, इस उपदेश को अंगीकार करना पड़ेगा। और सादर्शनम शुद्धम, सर्व कर्म मल से रहित मलम विमुक्तम, जो सर्व कर्मों को गलाने वाला है, इस शुद्ध स्वभाव का दर्शन, अर्थात अपनी भाषा में इसकी श्रद्धा को, आत्म स्वभाव की निष्ठा को और प्रगाढ़ करना पड़ेगा। करना पड़ेगा कह रहा आप, मतलब कुछ कार्य है? हाँ, इतना सा कार्य है कि इस जिन अमृत को रुचिपूर्वक उपलब्ध कर लो आप। मनोरंजन में मत उलझो इधर उधर, जिन रंजन में उलझो, जिन भगवान की वाणी को सुन के अपने अंतर में इस स्वभाव की रुचि को प्रगाढ़ कर लो। अब मैंने पहले चर्चा यहीं से प्रारंभ करी थी ना कि आपके अंतर में आपकी ज्ञान धारा का विकास हो जाए, आपके अंतर में स्वयं की आत्मा का ज्ञान का बल उत्पन्न हो जाए कि आपको इष्ट और अनिष्ट की पहचान होने लगे अंतर से। अभी क्या है, जीव को इष्ट और अनिष्ट की पहचान नहीं होती अंतर से। उसे बता दो भैया कि ये करना सही है या गलत है, खुद निर्णय नहीं कर पा रहा। देखो अच्छा, सुबह से लेकर पर पर्याय में रमण कर रहा है, सुबह से लेकर शाम तक इंद्रिय विषय भोगों में रमण कर रहा है। अब बताओ, ये जीव सुबह से लेकर शाम तक इंद्रिय विषय भोगों में रमण कर रहा है, इसे समझ में नहीं आ रहा कि ये अनिष्ट का कारण है? समझ में नहीं आ रहा कि ये इंद्रिय विषय भोगों में रमण करेगा तो दुर्गतियों में जाएगा। इसे समझ में नहीं आ रहा कि भैया पाप विषय कसाय में उलझेगा, अर्थात पर पर्याय को देखता रहेगा, कर्तव्य भोक्तत्व में लगा रहेगा, अनादिकाल से जन्म मरण करता हुआ आया है। यदि इस मनुष्य भाव में भी, यदि इस कर्तत्व में, भोक्तत्व में, मोह में, राग में, काम में, विकार में, भैया इन परिणामों में लगा रहेगा तो इसे समझ में नहीं आ रहा कि दुर्गति चला जाएगा।
अरे भगवान, ये कैसा मूर्ख है, जिन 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 कुल में जन्म लिया है, जिन वाणी को सुना है, इसने जाना भी है कि भगवान यदि इन पाप भाव में, इंद्रिय भाव में, पर्याय भाव में, पर को देखने में, पर को मानने में यदि इसकी रुचि लगी रही, पर की मानता करता रहा, तो मिथ्यात्व सहित ये जीव निगोच चला जाएगा, मिथ्यात्व सहित ये जीव दुर्गतियों की ओर चला जाएगा। भैया इतनी छोटी सी बात समझ में नहीं आ रही। इतना सुनने के बाद भी अंतर में सुबह से लेकर शाम तक पर्याय में, पर की चिंता में, पति की चिंता में, पुत्र की चिंता में, भोग की चिंता में, विषय की चिंता में, घर की चिंता में, सुबह से लेकर शाम तक भाई इसका दिन ऐसे ही निकल रहा है। इसको जागरण क्यों नहीं हो रहा? अरे भव्य आत्मा, यही तो मोह की महिमा है। खूब सुन रहा है, खूब सुन रहा है, खूब सुन रहा है, खूब सुन रहा है, लेकिन सुनने के बाद चित्त में कुछ उतर ही नहीं रही, जा ही नहीं रही, स्वयं के अंतर से अंतर ज्ञान धारा उत्पन्न ही नहीं हो रही, स्वयं के अंतर से स्वयं की आत्मा जाग ही नहीं रही। वही स्वयं के अंतर से स्वयं की आत्मा जाग जाए तो उस आत्मा को पता लग जाए कि मैं अपनी आत्मा के साथ कितनी मायाचारी कर रहा हूँ, मैं अपनी आत्मा के साथ कितना छल कर रहा हूँ, मैं अपनी आत्मा के साथ कितना कपट कर रहा हूँ। कह रहा हूँ कि पर पर्याय मेरा स्वभाव नहीं है, लेकिन सुबह से लेकर शाम तक पर पर्याय के आनंद में ही मस्त है, मन के आनंद में ही मस्त है। अभी छूटेगा नहीं मन का आनंद, अभी पर पर्याय टूटेंगे नहीं, लेकिन भगवान होश तो आए, होश कि कौन कौन से संस्कार पड़े हैं, कैसे कैसे अशुद्ध संस्कार पड़े हैं, कम से कम इतना होश तो आए। तत्व चिंतन की धारा तो प्रवाहित हो, स्वाध्याय चिंतन मनन से सत्य का अवलोकन तो हो, और झूठ को झूठ कहने की सामर्थ्य तो उपलब्ध हो। अरे कम से कम ये अंतर में पड़े हुए अ-, अनंत अज्ञान दोष, ये तो दोष रूप लगे, दोष तो गुण ना लगे कम से कम। भैया हम बहुत अच्छा गाते हैं, भैया ये कोई गुण नहीं है। हम्म, हम बहुत अच्छा बोलते हैं, ये कोई गुण नहीं है। हम बहुत अच्छा बनाते हैं, ये कोई गुण नहीं है। हम समाज में बहुत अच्छे से रहते हैं, बहुत मान है, बहुत प्रतिष्ठा है, ये कोई गुण नहीं है। सब अपगुण है संसार के, लेकिन जीव को इन्हीं का मान है। हम बहुत अच्छे हैं, बहुत न्यायवंत हैं। अरे दद्दा, दुनिया में तुमसे बुरा, दुनिया में जीव से मेरे अपने से बुरा और कोई नहीं है, लेकिन जीव को अपना ही मान है, ना जाने काहे का गुमान है। ये पर्याय में, ये परिणमन में, ये कर्तत्व में, भोक्तत्व में, इस शरीर संयोग में ना जाने किस चीज का अहंकार है। अज्ञान का अहंकार है, माया का अहंकार है, मोह का अहंकार है, और इस अहम में जी रहा है। और कह क्या रहा है? वे पर का अहम करोगे निगो व्यवस्था में निगो जाओ। हम्म।
भाई पर का अहम करोगे और निगोद जाओगे। जिन सिद्धांतों को जान रहा है, जिन सिद्धांतों को सुन रहा है, जिन सिद्धांतों को समझ रहा है, और लेकिन भैया दृष्टि पर से नहीं हट रही, पर के अहम टूट नहीं रहा। देखो कैसी विपदा है इस जीव के अंतर में, कैसी विपदा है, कैसी कर्तत्व की, कैसी अहम की, कैसी संस्कारों की मान्यता पड़ी हुई है, कैसा मोह का उदय पड़ा हुआ है कि जिन भगवान की साक्षात दिव्य ध्वनि कह रही है कि तू परम सत्ता चैतन्यवान है, लेकिन इसको उस परम चैतन्यवान सत्ता का बहुमान नहीं आ रहा। बहुमान काय का आ रहा है? मेरे पास कितना धन है, मेरे पास कितना वैभव है, मेरे पास कितना सोना है, मेरे पास कितनी चांदी है, हीरे मोती जवाहरात, पुत्र परिवार कुटुंब कितना अच्छा है मेरा। इस झूठी कल्पनाओं का बोध तो आता है चैतन, लेकिन कभी यह बोध नहीं आता कि सचिदानंद चिद आनंद विलास, वो चैतन्य स्वरूप कितना अनोखा और कितना अनंत चतुष्टयमय है। कभी ज्ञान धारा उत्पन्न नहीं होती। कर्मों की धारा में तो सुबह से लेकर शाम तक चकराता है, लेकिन ज्ञान धारा को कभी नहीं देखता। आत्मचिंतन पर दृष्टि नहीं जाती, और आत्मचिंतन पर दृष्टि भी जाती है तो मरे मरे बिल्कुल, हाँ भैया मैं भगवान आत्मा हूँ, मैं भगवान आत्मा हूँ, मैं भगवान आत्मा हूँ, थोड़ा पढ़ लिया इधर से, थोड़ा इधर से पढ़ लिया, थोड़ा इधर से सुन लिया, बस वो बस इधर उधर, बस बस ऐसे ही दृष्टि जाती की। लेकिन आत्मचिंतन क्या होता है भगवान? आत्मचिंतन मतलब अपने स्व का अवलोकन, स्व में अवलोकन, स्व के संस्कारों को देख के उन संस्कारों को तोड़ना, स्व का अवलोकन, स्वयं स्वभाव को सामने रखना, बिल्कुल बिल्कुल सावधान, एकदम सतर्क। मैं तो ज्ञान विज्ञान में चेतना हूँ, ज्ञान विज्ञान में मेरा स्वरूप है, ज्ञायक में मेरी आत्मा है। अब जब ज्ञायक है तो कर्तृत्व का परिणाम आएगा, भुक्तत्व का परिणाम आएगा, सारी संसार की अशुद्ध धाराएं आएंगी, लेकिन मेरा काम इनसे जुड़ान करने का नहीं है। फिर भैया मेरा काम इनसे जुड़ान करने का नहीं है तो मेरा काम तो सदा ज्ञायक में है, ज्ञायक में रहने का है, है तो है, कम से कम इतना विश्वास तो हो। अभी ज्ञायक नहीं रह पा रहा कोई बात नहीं, अभी ज्ञायक रहने का परिणामन प्रकट नहीं हो रहा कोई बात नहीं, लेकिन ज्ञायक हूं, दृष्टि में तो ज्ञायक हो, दृष्टि से तो ज्ञायक हो। ये दृष्टि से ज्ञायक पना क्या होता है? भाई दृष्टि से ज्ञायक पना ये है कि इसकी श्रद्धा में जम जाए वस्तु स्वरूप, जिन भगवान के वचन जम जाए, या करता भोगता हूं तो करते भोगते समय भी इसकी दृष्टि में जिन भगवान का वस्तु स्वरूप झूलता रहे। क्यों भैया क्या होगा इससे? इसकी दृष्टि में जिन भगवान का वस्तु स्वरूप झूलता रहेगा तो करते भोगते समय भी, करते भोगते समय भी कर्ता भोक्ता रूप परिणाम में भिन्नता लगेगी। अरे देख लो देख लो वस्तु स्वरूप ये कह रहा है, वस्तु स्वरूप ये कह रहा है, क्या कह रहा है कि कर रहा हो, कर रहा हो, कर रहा हो बेटा, कर रहा हो, करने की सजा ये है कि मरना पड़ेगा चौरासी लाख योनियों में।
भिन्नता कर दे अपने आप ही वो। वस्तु स्वरूप जिन भगवान के सिद्धांत ज्ञान धारा अंदर से आए और उस कर्तत्व की धारा को खंडन कर दे, मिथ्यात्म मोह रागादि खंडम, उसको खंड कर दे, उसको तोड़ दे और संस्कार के ऊपर प्रहार कर दे। एक बार प्यार होगा, दो बार होगा, अरे सौ बार होगा, हजार बार होगा, लाख बार होगा, करोड़ बार प्यार होगा, तब जाके संस्कार टूटेंगे। चेतन, एक दो बार से काम बनने वाला नहीं है। भेद ज्ञान की परम छेनी और भेद ज्ञान का परम उपाय ये बार बार जीव के जीवन में जब अंतर ज्ञान उपयोग से घटेगा, अंतर ज्ञान अंतरात्मा के श्रद्धान के बल पे घटेगा, तब जाके कहीं जीव का कोई काम सिद्ध होगा। भव्य आत्मान, मानो गुरुदेव की आज्ञा मानो। सा दर्शनम, सा दर्शनम, सा मतलब शुद्ध आत्म स्वरूप, मतलब सा मतलब स्वयं, दर्शनम अर्थात देख लो, दर्शन कर लो अर्थात श्रद्धा, गहरी आस्था, स्वानुभूति। दर्शन का अर्थ होता है शुद्ध अर्थ स्वानुभूति, या फिर दूसरा अर्थ श्रद्धा। सा दर्शनम, भैया काय का दर्शन, सा मतलब स्वयं, दर्शन मतलब दर्शन, काय कैसा स्वयं का दर्शन, शुद्धम शुद्ध दर्शन स्वयं का। भैया कैसा शुद्ध दर्शन, मलम विमुक्तम, जो कर्म से मुक्त हो, जिसके दर्शन से सारे कर्म मल एक क्षण में विलायमान हो जाएं, ऐसे सम्यक शुद्धम ज्ञानम चरित्रम, ऐसे शुद्ध सम्यक दर्शन में आचरण करते हुए ज्ञान और चारित्र को प्रकटाओ भव्य आत्मन, ये मोक्ष का मार्ग है। और यदि भैया ऐसे शुद्ध दर्शन को छोड़ के, ऐसे जिनेंद्र भगवान के शुद्ध उपदेश को छोड़ के, ऐसे माला रोहण को गूंथने का पुरुषार्थ छोड़ के यदि मनोरंजन में लगते हो, बुद्धि विलास में जाते हो, अज्ञान भाव में रत होते हो, इंद्रिय विषय भोगों में तन्मय होते हो, तो फिर जनरंजन है, और जनरंजन का, मनरंजन का, कलरंजन का परिणाम संसार दुख भाजनम, अनंत संसार के दुख भोगने पड़ेंगे। भाई, भाई चुनाव तुम्हारी दृष्टि का है। तुम्हारी दृष्टि यदि चुन ले अपने निस्त्रकाली परमात्मा को, तो फिर तीन काल में कोई कर्म तुम्हें कोई भयभीत नहीं कर सकता। भाई कर्म से चलते हैं तो मन तो डरता है। देखो ये मन की अवस्था को चलने दो, मन के भय भी मिट जाएंगे, मन के भय भी मिट जाएंगे, क्योंकि देखो कर्म तो, कर्म तो छह होंगे, तो मन में भय की अवस्था जितने दिन की उतने दिन चलेगी, मन का भय भी मिट जाएगा। लेकिन तुम स्वभाव का बहुमान का एक एक अंश जोड़ते चलो, स्वभाव की जय जयकार और महिमा का एक एक अंश जोड़ते चलो, अरे ये एक एक बूंद अंतर में ग्रहण होता हुआ आत्मृत ये कब अनंत केवल ज्ञान के रूप में प्रस्फुटित हो जाएगा तुम्हें पता भी नहीं लगेगा कि हो गया केवल ज्ञान।
केवल ज्ञान करने के लिए कोई क्रिया थोड़ी नहीं चाहिए, सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र में आचरण चाहिए। ये एक एक बूंद इकट्ठा होता हुआ ज्ञान अमृत, जिन भगवान की वाणी का सम्यक ज्ञान का प्रकाश, ये वस्तु स्वरूप का सत्य प्रकाश, ये जिन भगवान के वचनों का शुद्ध उद्घोष, ये एक एक बूंद आपके हृदय में इकट्ठे होते हुए, एक एक बूंद आपकी अंतरात्मा में जाते हुए कब ये अनंत केवल ज्ञान स्वरूप प्रकट हो जाएगा आपको पता भी नहीं लगेगा। यही अभ्यास अपन ध्यान में करते हैं, यही अभ्यास अपन अब इस समय ज्ञान में करते हैं। ये ज्ञान और ध्यान का, सुबह का ध्यान का अभ्यास और शाम को ये ज्ञान का अभ्यास, ये ज्ञान और ध्यान की जो साधना है, इनका जो परस्पर तालमेल चल रहा है, एक समय ज्ञान, एक समय ध्यान, एक समय ध्यान, एक समय ज्ञान, इसके ध्यान और ज्ञान के अभ्यास से जो संस्कार क्षीण हो रहे हैं और दिन भर जो ज्ञान उपयोग ध्रुव की प्रतीति कह लो या आत्मस्मरण का जो क्रम चल रहा है, इससे ही कर्म विमुक्तम, मलम विमुक्तम, ये जीव मल कर्मल से विमुक्त हो जाएगा और भैया सादर्शनम शुद्धम, स्वयं के स्वभाव के शुद्ध दर्शन को उपलब्ध कर लेगा, शुद्ध दर्शन को उपलब्ध कर लेगा। भैया भूमिका है सबकी, पात्रता है अपनी अपनी। देखो भैया, ये जो चर्चा हो रही है, होती है इस समय, ये, ये गुरु महाराज की गाथाओं में जो गुण रहस्य है उसके हिसाब से होती है। अब भैया कोई रुचिया मुमुक्षु जीव इसको रस, इसका रस ले सकता है बस। साधारण जीव सुनेगा तो सो जाएगा। <laughs> क्यों सो जाएगा भैया? क्योंकि इतना गहरा ज्ञान उपयोग है ही नहीं कि इस चर्चा को ज्ञान उपयोग से ग्रहण कर ले, क्योंकि इसको पीने के लिए चाहिए ज्ञान उपयोग। और भैया बिना ज्ञान उपयोग के सुनेगा तो भैया अपनी मन की धारा में ही बेहतर आएगा बस। देखो जैसे किसी के घर में कोई मर जाए ना, उसको बहुत दुख हो, बहुत दुख हो, बहुत दुख हो, तो उस जीव को कितनी दिलासा देते रहो, कितने दिलासा देते रहो, वो दिलासा उसके सामने ऐसा है कि जैसे कि भैया भैंस के आगे बीन बजाना, भैंस कभी नाचेगी नहीं बीन से। हम्म। तो भैया अब उसके सामने कितने ही आप बीन बजाते रहो, भैंस नहीं नाचने वाली। ऐसे ही मोह का जो उदय होना होगा ना, ममत का यदि उदय होगा ना, तीव्र अज्ञान आसक्ति होगी ना, तो आपको ये जिन भगवान का उपदेश यदि आप ये सुन भी लोगे तो आपके सामने ऐसा है कि आपके सामने बीन बज रही है बस। क्यों? क्योंकि आप तो अपने मन के दुख में ही मस्त हो। मेरा पति ऐसा, मेरे बच्चे ऐसे, मेरा पुत्र ऐसा, मेरा खानदान ऐसा, आप तो अपने मन के मोह में, अपने दुख में इतने मदमस्त हो कि आपको ये ज्ञान अमृत कहाँ से अच्छा लगेगा, कहाँ से आपकी आत्मा उछलेगी, कहाँ से आपको रोमांच आएगा, कहाँ से आपकी अंतरात्मा जय जयकार करेगी। सुनते हुए भी बह रहे हो आप।
जिन भगवान की वाणी सुनते हुए बह रहे हो आप, क्यों? क्योंकि आप तो मन के दुख में मस्त हो। और यदि आपकी दृष्टि एक समय के लिए भी ज्ञान उपयोग में भाई, एक समय में भी आपकी दृष्टि पलटी अपने चैतन्य स्वभाव में, एक क्षण के लिए भी यदि यह बात ग्रहण हुई कि मैं तो त्रिलोकीनाथ परमात्मा हूं, उसी क्षण सारे दुख बिला जाएंगे, उसी क्षण सारी अज्ञानता क्षीण हो जाएगी और उसी क्षण आपके अंतर में ऐसा अनंत शोर जागृत होगा, ऐसा अनंत शोर जागृत होगा कि आपको एक करोड़ स्वाध्याय, एक करोड़ चर्चा एक तरफ और एक समय का वो बहुमान एक तरफ। क्या हो, मैं तो त्रिलोकीनाथ परमात्मा हूं। एक समय के ज्ञान उपयोग में अनंत कर्म निर्जरित होते हैं, अनंत, जिनका कोई और और छोर नहीं, इतने कर्म निर्जरित होते हैं एक समय के ज्ञान उपयोग में। ये चैतन्य राज इस निष्कर्ष पंचम काल में आचार्य तारण तरण स्वामी जी की अनंत करुणा से ये अनंत चौदह ग्रंथ महारत्न, ऐसा मालारोहण जैसा अमृत यदि आपके जीवन में उपलब्ध हो रहा है तो निश्चित जानो कि आपके सम्यक की निर्मलता निश्चित है। क्योंकि ये गुरु महाराज के ग्रंथ और इनमें रुचि और इनके गुण रहस्यों को सुनने का भाव कोई बिरले जीव को आता है, कोई बिरला जीव इसको पी पाता है जिसको आत्म अनुभूति का सहकार हो, जो निर्वाण के मार्ग पे आगे बढ़ रहा हो, बस वो ही। तो भैया उस अंतिम अंतिम शब्द, ये गाथा शायद आज पूर्ण हो रही है, कल नवीन गाथा उपलब्ध होगी। देखो भैया, इसके पहले मालाय गुप्ततम गुणसा स्वरूपम, पूरे पिछहत्तर गुणों का वांचन करके एक एक गुण से मिलान करवा क्या है, एक भी नहीं छोड़ा। अब यहाँ परिमाय ग्यारह तत्वानि पेखम व्रतानि शीलम तपदानि चेतम, यहाँ भी पूरे पूरे गुणों का अब यहाँ सार रूप वर्णन करके आए पूरा। महा पचहत्तर में तो विस्तार रूप करा था, यहाँ यहाँ अपन ने थोड़ा सार रूप वर्णन करा है। लेकिन भव्य आत्मा ये पूरी अनुमोदना का एक फल है निर्वाण। इस पूरी पूरी की पूरी दिव्य देशना का, जिन भगवान की जो देशना है, इसका फल है सादर्शनम शुद्धम, स्वयं का दर्शन, कर्म मल से विमुक्त अपनी आत्मसत्ता का दर्शन। हे भव्य आत्मान, यदि ऐसा स्वरूप का दर्शन उपलब्ध हुआ तो ये सब कार्यकारी है, सिद्धि और मुक्ति का कारण है। और यदि ऐसे स्वरूप का दर्शन नहीं हुआ, ऐसे स्वभाव की श्रद्धा नहीं बढ़ी, ऐसे स्वभाव का उछाल अंदर से सहकार उत्पन्न नहीं हुआ, अरे ऐसे स्वभाव की स्वाभिमान रूप गर्जना उपलब्ध नहीं हुई, तो भव्य आत्मान तुम मन से दबे हो कहीं ना कहीं।
तुम कहीं ना कहीं मनोरंजन में दबे हुए हो। इसलिए भगवान अपने अंतर से मन के दबाव को तोड़ो। जो चिंताएं हो उन चिंताओं को इसी समय आग लगा दो कि भगवान ये चिंताएं तो पर्याय की हैं, मेरी चिंताएं नहीं है। पर्याय में हो रही है, ना पुत्र मेरा है, ना परिवार मेरा है, ना धन मेरा है, ना दौलत मेरी है, और ना ये जन्म मेरा है, ना ये मरण मेरा है। सब कुछ अभी आग लगे, सब अभी छूटे, इस समय सब मरे तो मुझे कोई अंतर नहीं आता। ऐसा विश्वास करो अंतर में, ऐसा निर्भय हो, ऐसे मन को पीटो, सबको अपने सामने आग, आग से अपने सामने जला दो। हाँ, यदि कल ध्यान करना तो आओ सुबह सुबह, साल कल सबको आंखों के सामने जलाते हैं, सब पुत्र परिवार और मकान दुकान और जितना महल कटी कुटुंब कबीला रिश्ते नाते जिन जिनको भी तुमने अपना माना सबको अपन अब कल सुबह सुबह ध्यान की अग्नि में जलाते हैं, सबको भस्मीभूत करते हैं, सबके मोह में लगाते हैं आग और करते हैं आम ब्रह्मास्मि सिद्धो हम की गर्जना। मैं तो ब्रह्म स्वरूपी चेतना हूँ, मैं तो ब्रह्म स्वरूपी दिव्य आनंद में प्रकाश हूँ। मेरा इस मोह से, इस ममत्व से, इस कर्तृत्व से, इन सारे संसार की लौकिक जिम्मेदारियों से कोई संबंध नहीं है। अरे इस देह को, इस नश्वर तन को ही जलाते हैं, इस तन को ही आग लगाते हैं, इसके जलते ही इससे संबंधित सारे रिश्ते अपने आप जल जाएंगे, इससे संबंधित सारे नाते अपने आप जल जाएंगे। और भव्य आत्मा जहाँ इससे संबंधित सारे रिश्ते नाते जलेंगे, वहाँ जीव के अंतर में, उसके चित्त में, उसके मन के भय में कमी आएगी। और जहाँ जीव धन संपदा मोह आशा तृष्णा के भय से मुक्त होगा, वहीं जिनवाणी उसके हृदय में सरलता से जाएगी। सरलता से जिनवाणी अंतर ज्ञान गुफा में प्रवेश करेगी, उसके अंतर ललकार निकलेगी, आहा तीन्द्रिय आनंद में आत्मा, सुख कंद पिंड में आत्मा, मैं तो चिदानंद चेतन भास्कर सूर्य ज्ञान आनंद स्वरूप परमात्मा हूँ। जिन भगवान की आज्ञा जयवंत है। सादर्शनम शुद्धम, मैं तो वह शुद्ध प्रकाशवान दर्शन ज्ञान चारित्रमय वह अनंत ध्रुव चेतना हूँ, जिससे ये अनंत गुण प्रकाशित हो रहे हैं। मलम विमुक्तम, जिससे इन कर्मों का अपने आप दमन हो रहा है। वो मैं शुद्ध आत्मा हूँ, वो मैं शुद्ध चेतना हूँ, वो मैं अविचल गायक स्वरूप हूँ। ऐसे अच-, अविचल अपने ज्ञान विज्ञान में अपने ज्ञायक स्वभाव का बोध जगाने के लिए, शुद्ध स्वभाव की दृष्टि प्रकट करने के लिए आचार्य जिनेंद्र देव, अच्छा अर्थात आचार्य तारण तरण देव जिनेंद्र भगवान की वाणी को हम समस्त भव जीवों के कल्याणार्थ हेतु इस मालारोहण जी में दे रहे हैं। हे भव जीवों, इसे ग्रहण करो और रत्नात्रय की माला को गूथो। बस इतना ही उद्देश्य है भैया। ऐसा उद्देश्य अपना सफल हो, ऐसी अपनी आत्म साधना निर्विघ्न हो, इन्हीं मंगल भावनाओं के साथ बोलिए आचार्य प्रवर जिन तारण तरण आचार्य जी महाराज जी की जय हो, जय हो, जय।